Muscular dystrophy एक group of genetic disorder है इसमें होता क्या है जो हमारे skeletal muscles है उनकी progressive weakening होती है और skeletal muscles defunction होने लग जाती है दोस्तो बात करते हैं कि इसके causes क्या होते हैं ये किस वज़े से आपको देखने को मिलती है दोस्तो muscular dystrophy का causes सबसे बढ़ा ये होता है कि genetic mutations की वज़े से जो genes हमारे muscles के अंदर structure बनाने का काम करते हैं और muscle functioning को देखते हैं वैसे genes के अंदर mutation हो जाता है जिसकी वज़े से आपको देखने को मिलती है muscular dystrophy इसके symptoms के गर में बात करूं तो आपको muscle weakness देखने को मिलेगी loss of mobility आपको देखने को मिलेगी साथी joint contractures आपको देखने को मिल सकते हैं साथी अगर आपकी chief inspiratory muscles में involved है तो आपको respiratory failure भी देखने को मिल सकता है